Hi everyone, स्वागत है आपका Chandigarh Beauty Channel में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं वैसलीन के ब्यूटी हैक्स के बारे में। अगर वैसलीन को आप हाथ या पैरों पर और लिप्स को मॉइस्चराइज करने के लिए यूज़ करते हैं तो ये तो अच्छी बात है, लेकिन इससे भी अलग इसके बहुत सारे ऐसे यूज है जो आज तक आपको शायद नहीं पता होंगे। जी हाँ, वैसलीन के बेहतरीन उपयोग मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा देखना है। तो सबसे पहले तो इसका एक ज़बरदस्त यूज़ यही है कि अगर आप परफ्यूम स्प्रे करते हैं लेकिन वो बिल्कुल भी आपकी बॉडी पर लॉन्ग स्टे नहीं करता है। जी हाँ, आपकी बॉडी पर काफ़ी देर तक परफ्यूम की फ्रेग्रेंस नहीं रहती है। तो आपको क्या करना है कि परफ्यूम या डियो जो भी आपके पास है आपको उसको स्प्रे करने से पहले अपनी बॉडी पर थोड़ी सी वैसलीन लगानी है। तो अभी मैं आपको लगा कर भी दिखाती हूँ। तो आपको फिंगर पर ले लेनी है। ये देखिए, मैंने इतनी सारी ले ली है वैसलीन और इसको अपनी कलाई पर और आपको यहाँ पर गर्दन पर इसको लगा लेना है। तब इसके बाद आपको अपना डियो या फिर परफ्यूम स्प्रे करना है। तो ये आपकी बॉडी पर काफ़ी देर तक आपकी फ्रेग्रेंस, आपकी जो परफ्यूम की फ्रेग्रेंस है उसको स्टे करने में हेल्प करेगा। जी हाँ, पूरे दिन आपकी बॉडी से आपके परफ्यूम की खुशबू आने वाली है। अब बात करते हैं सेकंड यूज़ की। तो देखिए, सेकंड यूज़ में अगर आपको भी टैटू बनवाने का शौक है लेकिन टैटू बनवाने के बाद जो टैटू में होने वाली जलन और खुजली को सोचकर या आप टैटू बनवाने के लिए मना कर रहे हैं, तो इस हैक्स को जानने के बाद आप बिल्कुल भी मना नहीं करेंगे, क्योंकि काफ़ी अच्छा ये हैक्स है। तो आपको क्या करना है कि टैटू बनवाने के बाद आपको वैसलीन ले लेनी है और इसकी इसकी एक मोटी परत आपको उस टैटू के ऊपर लगा लेनी है। मान लीजिए आपने इधर टैटू बनवाया है तो इसकी एक ऐसी मोटी परत आपको टैटू के ऊपर लगा लेनी है। इससे क्या होगा कि आपके टैटू पर नमी भी नहीं जाएगी, जी हाँ, मॉइस्चर भी नहीं जाएगा आपके टैटू के अंदर और आपका टैटू खराब होने के चांस भी नहीं रहेंगे। और टैटू को करवाने के बाद जो एक हफ्ते तक हमें सावधानी बरतनी पड़ती है, उसमें क्या होता है कि खुजली वगैरह जलन होने के चांस रहते हैं, तो आपकी बॉडी पर वो भी नहीं होगी। तो आप बेझिझक होकर अपनी बॉडी पर टैटू बनवा सकते हैं अगर आप उस पर वैसलीन अप्लाई कर लेंगे तो। अब बात करते हैं थर्ड यूज की। तो देखिए, वैसलीन हमारी आईलैशेस को भी घना करने का काम करता है। इसके लिए आपको ले लेना है एक, आप अगर आपके पास मस्कारा का इस तरह का ब्रश है तो आपको उस पर वैसलीन लगा लेनी है। अभी मैं आपको लगा कर भी दिखा देती हूँ। तो आपको इस तरह से इस पर वैसलीन लगा लेनी है और ये आपको नाइट में करना है, इस बात का ध्यान रखना है। तो रात को सोने से पहले आपको अपनी पलकों पर ऐसे इसको लगा लेना है, इस तरह से अच्छी तरह से लगा लेना है।
लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है, आपके आंखों के अंदर वैसलीन नहीं जानी चाहिए। आपको जैसे आप मस्कारा अप्लाई करते हैं इसी तरह आपको सावधानी पूर्वक इससे लगाना है। इससे धीरे धीरे आपकी आईलैशेस की ग्रोथ अच्छी होने लगेगी, आपकी आईलैशेस घनी होने लगेगी। आप इसको डेली यूज करिए, आपको इसका रिजल्ट 10 या 15 दिन में ही दिखाई देने लगेगा। अभी बात करते हैं इसके फोर्थ हैक्स के बारे में। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी आईब्रोज इधर उधर बिखरी रहती है, आप उसको कितना भी सेट कर ले लेकिन वो अच्छे से सेट नहीं होती है, तो इसके लिए भी आप वैसलीन का यूज कर सकते हैं। तो आपको जो ये मस्कारा का ब्रश है इस तरह का आपको ले लेना है, आपके पास मिल ही जाएगा, और आपको इसको ऐसे वैसलीन में लगा लेना है। इसके ऊपर आपको थोड़ी सी वैसलीन लगानी है और फिर अपनी आईब्रो पर इसको ऐसे आपको लगा लेना है। इससे आपकी आईब्रो बिल्कुल सेट हो जाएगी, इधर उधर बिखरी हुई नहीं होगी, प्लस आपकी आईब्रो भी घनी होगी। जी हाँ, आईलैशेस को भी घना करता है और आपकी आईब्रोज को भी घना करने का काम वैसलीन करता है। तो ये देखिए, आपको ऐसा कर लेना है काफ़ी अच्छे से, ये आपकी आईब्रो को सेट कर देगा। तो फ्रेंड्स, वैसे इसके बहुत सारे हैक्स हैं, लेकिन मैं इसका पार्ट टू भी बनाने वाली हूँ, क्योंकि अगर मैं एक ही वीडियो में शेयर करूँगी तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसलिए मैंने सोचा है कि इसको दो पार्ट्स में डिवाइडेड कर देते हैं। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना। और हाँ, अगर आपको आज की वीडियो आई है पसंद तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।